Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए आपके पार्टनर की current feelings लेकर आई हूँ। आइए जानते हैं आपके पार्टनर की current feelings आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए किस तरह की आज रहने वाली हैं। आपके पार्टनर आज आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, इस रिलेशनशिप को लेकर आपके पार्टनर का माइंडसेट किस तरह का होगा। आइए जानते हैं आपके पार्टनर की current feelings आपको लेकर इस रिलेशनशिप को लेकर आज क्या रहने वाली है। आइए जानते हैं। सो, पहला कार्ड है यहाँ पर रीबर्थ का कार्ड है। The next card over here is celebration का कार्ड है। The next card is participation का कार्ड है। The next card over here is ordinaries का कार्ड है। The next card over here is यहाँ पर द फूल का कार्ड है and bottom of the deck पर सॉरो का कार्ड है। ओके, सो जो आज की एनर्जीज हैं ये जनरलाइज्ड एनर्जीज हैं, आप सबके साथ कहीं ना कहीं रेजोनेट ज़रूर करेंगी, इसलिए यहाँ पर मैं किसी भी स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन की बात नहीं करूँगी। देखिए, आज जो आपके पार्टनर है ना, वो इस थर्ड पार्टी के क्लोज आते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर से ये थर्ड पार्टी इस रिश्ते को एक नए मुकाम पर पहुंचा रही है। मतलब कर्म आपके पार्टनर कर रहे हैं, लेकिन उसे गाइड ये थर्ड पार्टी कर रही है, क्योंकि इस थर्ड पार्टी का कंट्रोल अब आपके पार्टनर की एनर्जीज पर बन गया है। और ये थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में जो रिश्ते खराब हुए थे, स्ट्रेन थे इतने दिनों से, वो आज मुझे यहाँ पर ठीक होते हुए नज़र आ रहे हैं। सुनने में ये बात बहुत बुरी लगती है, मुझे पता है, बट वो आपके पास एक्शन का टाइम होता है ना, जब आप वो एक्शन ले ही नहीं पाते हैं तो वक्त तो आगे बढ़ता ही जाएगा। इस थर्ड पार्टी ने कुछ एक्शन लिया है, इस वजह से आपके पार्टनर की आज जो एनर्जीज़ हैं वो इस थर्ड पार्टी की एनर्जीज़ के साथ मर्ज होती हुई मुझे नज़र आ रही हैं। ठीक है, आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के अकॉर्डिंग अपने रिश्ते की एक नई शुरुआत करने वाले हैं। अगर घर की थर्ड पार्टी है तो ये घर की थर्ड पार्टी जो आपके पार्टनर को करने के लिए कह रही है, आज आपके पार्टनर वही करेंगे। ठीक है, उस चीज़ की उन्हें कोई नॉलेज नहीं है, क्या करना है क्या नहीं करना है उसकी आपके पार्टनर को कोई नॉलेज नहीं है, लेकिन जिस तरह से ये थर्ड पार्टी आज आपके पार्टनर को करने के लिए कहेगी वैसे ही आज आपके पार्टनर करने वाले हैं। वो एनर्जी बिल्कुल यहाँ पर क्लियर नज़र आ रही है।
अगली चीज़ ये है, ऐसा नहीं है कि आपके पार्टनर को ये चीज़ महसूस नहीं होगी कि वो अगर इस डायरेक्शन में बढ़ेंगे तो आपसे दूर होंगे, बिल्कुल उन्हें महसूस होगी। आज आपके पार्टनर की जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो आपसे बहुत हायर रहने वाली हैं। आज आपके पार्टनर बहुत सारी चीज़ें आपसे एक्सपेक्ट करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर चाहेंगे कि आप आज इस रिश्ते पर अपना कंट्रोल बनाएं। उन्होंने तो अपनी तरफ से कोशिश की लेकिन वो कुछ भी नहीं कर पाए। आपके पार्टनर आज दूर से भी आपके साथ कनेक्टेड रहेंगे। उन्हें ऐसा फील होगा कि आप उनके सोलमेट हैं। आज वो एक जगह पर अकेले फंस गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता है कि आप तक उनका दुख ना पहुंचे। तो वो वाइब्रेशंस की फॉर्म में आप तक अपनी जो बातें हैं वो भेजने वाले हैं। अपने वाइब्रेशंस को, अपने दुख को वो वाइब्स में चैनलाइज करेंगे, ठीक है। और आपके हार्ट चक्रा पर चैनलाइज करने वाले हैं, क्योंकि जो कुछ भी आपको फील होगा ना आपके हार्ट पर फील होगा आज, ठीक है। इस तरह की एनर्जीज है यहाँ पर। और यहाँ पर सौरों का कार्ड है। आज आपके पार्टनर बहुत ही ज़्यादा परेशान रहने वाले हैं। उन्हें ऐसा लगेगा कि उनकी लाइफ का जो चार्ज है ना वो उनके हाथ से चला गया है और आपके पार्टनर रात के टाइम पर सो नहीं पाएंगे। रात को आपके पार्टनर को बहुत अजीब अजीब से ख्याल आने वाले हैं। उन्हें ऐसा फील होगा कि वो आपको हमेशा के लिए अब खो देंगे, ठीक है। तो इस तरह की एनर्जीज आज, इस तरह की एनर्जीज आज चैनलाइज होती हुई मुझे यहाँ पर नज़र आ रही हैं। देखिए, आपको इस थर्ड पार्टी एनर्जी को फाइट तो करना पड़ेगा, लेकिन आपके पार्टनर तब तक कुछ बड़ा स्टेप ना उठा लें, उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में eliminate third party with a cross sign ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। तो ये एनर्जीज हैं यहाँ पर। आइए अब हम जानते हैं कि डिवाइन आपको इस रिलेशनशिप के लिए क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। डिवाइन की क्या गाइडेंस है आपके लिए, आइए जानते हैं। डिवाइन आपको इस रिलेशनशिप के लिए क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। डिवाइन आपको कहना चाहते हैं लेट इट गो का कार्ड है। यहाँ पर डिवाइन आपको ये समझा रहे हैं, या तो आप अपने इस रिलेशनशिप को फिर छोड़ दीजिए अगर आप कोई एक्शन नहीं लेना चाहते हैं, नहीं तो इस थर्ड पार्टी को अपने रिश्ते से एलिमिनेट कर दीजिए, क्योंकि आपकी एनर्जी जो है इसमें सबसे ज़्यादा ड्रेन हो रही है। आपके पार्टनर से भी ज़्यादा आपकी एनर्जी पर फ़र्क पड़ रहा है। तो आप अपने ब्राइटर फ्यूचर की तरफ को बढ़ना चाह रहे हैं तो क्रॉस रोड पर खड़े होकर नहीं बढ़ पाएंगे। आपको एक बात तो चूज़ करना ही पड़ेगा, या तो इस रिश्ते से मूव ऑन कीजिए या फिर आपको इस थर्ड पार्टी को एलिमिनेट करना होगा, ठीक है। इस रिश्ते में ये थर्ड पार्टी क्या मेस क्रिएट कर रही है, अगर इसे बारीकी से समझना चाहते हैं तो आपको एक डिटेल रीडिंग समझनी होगी, डिटेल में जानना होगा कि रिलेशनशिप में क्या हो रहा है। तो उसके लिए मैं रात को साढ़े नौ बजे एक डिटेल वीडियो लव रीडिंग आपके रिलेशनशिप के रिगार्ड में इसी चैनल पर पोस्ट करती हूँ। आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखिए और समझिए कि रिलेशनशिप में क्या करने की ज़रूरत है। ओके, बाकी आप बहुत समझदार हैं, समझदारी से आज की एनर्जीज को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.